नेहरू, इंदिरा और नरसिम्हा राव समेत पूर्व प्रधानमंत्रियों का जिक्र कर PM Modi ने संसद के विशेष सत्र में बताई अपनी सरकार की उपलब्धियां। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद के विशेष सत्र में हिस्सा लिया। इस दौरान उन्होंने loksabha को संबोधित किया और अपनी सरकार की उपलब्धियों की जानकारी दी। PM Modi ने न सिर्फ अपनी सरकार की उपलब्धियों की जानकारी दी, बल्कि देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू से लेकर इंदिरा गांधी और नरसिम्हा राव की सरकार तक के जरिए उठाए गए कदमों की तारीफ भी की। PM Modi ने जवाहरलाल नेहरू की सरकार का जिक्र करते हुए कहा कि panditnehru की जो प्रारंभिक मंत्रिपरिषद थी, उसमें कई प्रमुख लोग शामिल थे। नेहरू की कैबिनेट में शामिल बाबा साहब अंबेडकर ने दुनिया की सबसे बेहतरीन नीतियों को भारत में लाने पर जोर दिया। फैक्ट्री कानून में अंतर्राष्ट्रीय सुझावों को लागू करने की वकालत की गई। इसका परिणाम देश को आज तक मिल रहा है। बाबा साहब अंबेडकर ने नेहरू जी की सरकार में वोटर पॉलिसी दी। अंबेडकर हमेशा कहते थे कि भारत के विकास के लिए इसका औद्योगिकरण होना जरूरी है। देश के पहले वाणिज्य और उद्योग मंत्री के रूप में श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने इंडस्ट्री पॉलिसी बनाई। आज भी जितनी नीतियां बनती हैं, उनकी आत्मा पहली सरकार की नीतियों से जुड़ी हुई है। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने भाषण में पूर्व पीएम लाल बहादुर शास्त्री का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि शास्त्री जी ने इसी सदन से 1965 के पाकिस्तान युद्ध के समय जवानों का हौसला बढ़ाया था। यहीं से ही हरित क्रांति के लिए मजबूत नींव दी गई। इंदिरा गांधी के नेतृत्व में इसी सदन ने बांग्लादेश की मुक्ति के आंदोलन को समर्थन दिया। इसी सदन में इमरजेंसी में लोकतंत्र पर हुए हमले को देखा। इसी सदन ने लोकतंत्र की मजबूत वापसी को भी देखा। इसके अलावा PM Modi ने देश के उस दौर का भी जिक्र किया जब भारत एक बड़े आर्थिक संकट में फंसा हुआ था। उन्होंने बताया कि देश एक वक्त आर्थिक नीतियों के बोझ तले दबा हुआ था। पूर्व प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव की सरकार ने पुरानी नीतियों को छोड़कर नई नीतियां बनाई, जिसका फायदा देश को आज भी हो रहा है।